दोस्तों तो वेलकम टो मैं व्लॉग और हो चुका है अभी सुबह तो अभी जो है सब रेडी हो रहे हैं और उसके बाद जो हम लोग निकलेंगे यहां से न्यू यॉर्क सिटी तो वहां पर देखते हैं और क्या-क्या कवर कर सकते हैं फिलाल प्रियांसु लेट कर रहा है यह अभी हम लोग यहां निव यॉर्क में सेम टाइम डिफेंट जगह हैं बस तो चलिए चलते हैं जल्दी से यहां दोस्तों लोग तेयार हो चुके हैं और इसको देखिए क्या करते रहता है दिन भर है तो यहां से जो है अब चलना है हम लोगों को निकलने बहुत लेट हो ग हम लोग एक दूसरे वाला रास्ता से निकले हैं और लॉक कर दिये तो चैसे भी करके जुगार तो लगी जाता है तो चलिए फिर स्टार्ट कटने कारी के और यह है मेरा कंप्लीट लुक तो थंड ज्यादा नहीं है लेकिन फिर भी जैकेट बैक अप के लिए है और यही है तो आप लोग बताईए कैसा लगा और यह रहा आपना केल्विन क्लाइन नभील फिर से एक बार तो यह थोड़ा सा ओल्ड जगह था हर सब बहुत पुराना-पुराना है तो यह देखिए यहां पे जह है कितना जबरदास्ती लोकेशन है तो हम लोग जो है पाउग के सी कर कि अधार वहां पे थे और वहां से जो न्यू यॉयोर्क सिटी जानी का रास्ता है वो कुछ इस तरह से खूबशूरत है बहुत खूब इस बाइक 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 देखिए स्कूर्टी चला रहा है भाई सार्वाँ अंधी ने लग रहा हो स्कूर यह बिल्डिंग देखिए किता जबरदस्त है तो यह देख सकते हैं यह जबरदस्त जो है एरिया है तो डाउन टाउन जो है इसका शुरू हो चुका है वह जो बिल्डिंग है देखिए वह पूरा जो है बादल की बीच में है तो यह देखिए यहां पर जो है टाइम स्कूर रिटाए यह रास्ता है लोग अल्मोस्ट पहुंच चुके हैं तो यह देखिए यहां पर जो है हमने पार्क कर दिया है स्कूल के साथ ने यहीं पर है एक साइकल पार्किंग और यहां से टाइम स्कूर बस एक किलोमीटर है अपला पॉइंट सेवन माइल्स के आसपास है तो यह देखिए बिल्डिंग्स देखिए यहां पर भी रिक्सा है यह वाला और संता जी रिक्सा चला रहे हैं अरे वह लड़की चला रही है रिक्सा यह गंदगी यहां पर है काफी लेकिन यहां पर भीजू है कच्ड़ा हर देगर कच्ड़ा कच्ड़ा है जह जह पर देखिए लेक्ड़ा है तो जैसे अपने यहां शिकागों में से वो लिफ्ट का साइकल मिलता है यहां पर यह सिटी बाइक करके है कुछ mister.com तो यह कुछ अच्छा सा देख रहा है रेस्टोरेंट असा इसको देखिए तो यह देखिये यहां पर यह दिखा है चिकागो यह देखिया है यहां से दुआ निकल रहा है और यहां पर फिर से कच्छड़े का अधेर्ट यह देखिये कितना साड़ा कच्ड़ा है यह देखिये क्राउन प्लाजा होतल है यह काफी लंगा है यह देखिया वी वर्क कंपनी है और एक बार और फिर से बड़ा सा कच्ड़ा है पुरा नियुल्यॉर्क में भड़ा हुआ है और यह फाइनली हम लोग आ चुके हैं टाइम स्कॉएर पर यहां पर कुछ मिल रहा है नट्स तो गेरा और यहां पर देखिये पुरा यह दूए तो पॉला श्मांट थीक आफे बोलर साग़ यहां पर पूरा स्ट्रीट शॉपिंग है यह देखिए पूरा स्ट्रीट पर जो है यहां पर दुकान वगे रहा है तो यह देखिए वो रहा है H&M के बस पार्डी बस कितना भीड है भाई वजब भी रहे यहां तो यह देखिए यह देखिए यहां पर यहां पर जो भीड है इतना ज्यादा भीड है कि मतलब देखिए लग रहा कितना आद में यहां पर देखिए यहां पर जो है है तो यहेंट मिला है यह एक होटल यह होटेल है तो एक होटेल यह भी है यह न्यू यॉयॉर्क में यह देखिए और टाइम स्क्वाइब कर दो यहां आते ही जो है एक यह किस्मस ट्री दिखा है और इधर देखिए कितना अच्छा लाइट निगे तो रात में अच्छा लगेगा रात में वैसे हम लोग आएंगे फिर से वह उपर देखिए धूगा निकल रहा है पुरा यहां पर एक सब्वे मिला कि दिखिए यहां पर ही जाएगा और अब हम लोग जो है लेंगे ट्रेन यह है ट्रेन का सब्वे यहां से लेना प्रेगाम लोगो टिकेट यहां बनाविल टिकेट ले रहा है सुच किया रहा है जालो कि कैश का अपसा में है क्या कैश डालेगा है यहां यहां पर बस डालिए और निकल जाएगा आपका कार्ड आपर स्वाइप करके हम अंदर आ चुके हैं और यह जो है इस्टेशन है यहां से हम लोगों हमने लिफ्ट लिए यहां पर नवील फ्लोर दबाते हुए कि यहां का इस्टेशन तुझे इस तरह का है और यह इस पर भी गंदा है तो एक ट्रेन आ रही है यह देखिए अब जाखा बेर और यह अब आपना वे आ गया इसमें लोगों को जाना है चलिए बैठें अंगर पडाग से तो देखिए बैठ गया है अपना और यहां से पंदर विनट बाद आप पहुंचेंगे काफी टेंसल में तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं हम लोग आ चुके हैं ब्रोडवे से इस्ट ब्रोडवे और अब यहां से फेरी राइट के लिए जाएंगे तो जब दी चलना पड़ेगा आप लोग को प्रेरी राइट के लिए भी जो है दस में टॉर चलना है सायद हम लोग अगर पाएंगे यह नहीं पता नहीं जटके हैं क्या बोल रहे हैं बोलो करना पड़ेगा कि जो टिकेट है वो मिल रहा है या नहीं तो चलिए देखते हैं जलनती से पुरा क्रॉक्रूं बगेरा तो यह देख सकते हैं जो पुल है वो पेड़ी है शायद वही लास्ट पेड़ी है आज का जल्दी से चलते हैं लाइन लगने नभी लो आगी है यह प्रियान सुख हो गया था इतना ज्यादा भीड है यहां पर कि हम लोग को जगाने मिल पाएगा वह देखें लंबा लंब अचम मतलब भीड है और ये बड़ा सा एक रिभर है अजो एर अब एंचैनल जो है और वही ब्रीज पर जो है सो फाइडर मैं जो है इसको मारा था रहे पाईडर मैं उसी पर आया था ना लटका वा राता था ना एं लटका राता था उख़ा है तो इसके अनल जो है बाइठने वाला भी है खाने पिने का भी है तो कुछ दिख रहा है तो रेस्टोरेंट टाइप है वो देखिए वहाँ पर अज़र बर्दस लग रहा लाइटिंग तो यह इतना बड़ा सा शिप है तो हम लोग के नसीम में तो नहीं था आज तो यह देखिए यहाँ से एक डाउन टाउन का लुक और यहीं पर जो है यह अपना ब्रिज तो हाटी जबर्दस तो हम लोग को फ्री एंट्री मिला है इस स्टेशन पर क्योंकि कैस था हम लोग के पास और कैस वालों को फ्री एंट्री दे रहा था तो हम लोग उच गए क्या कैस वाले को फ्री एंट्री साथ हम लोग उच गए नफील ने ध्यान दिया कान खड़े हो गए इसके जेशे ही कैस का फ्री एंट्री दिखा तो बस आप ट्रेन का इंद जियार करते हो चलते है टाइम स्कुरेट तो जिस आप से यहाँ पर भीड देख सकते हैं एकदम कुम्भ मेला लग रहा है और खो जाए और कोई तो मिलेगा भी नहीं खत और नाक तो ना भीड क्यों है पता नहीं कि गजब का भीड है तो यह देखे यह वाश्रूम के लिए तना लंबा लाइन है तो यह देखे यह जगा यह पूरा एकदम मस्ट अंडर ग्राउंड है त अब लोग और इसको देख सकते हैं आप लोग यहां पर भागते वे जा रहा है अब देख सकते हैं यह जो है इतना ज्यादा भीड है कि अब हम लोग का मन ख़क चुका है तो यहां पर यह पुश बटन है दवाईएगा तो आपका सिगनल खुल जाता है इस तरह से इसको द तो इसलिए जो है हम लोग आ गए न्यू जर्सी